हेलो बच्चों, वेलकम टू योर आपका अपना channel study with atul singh. तो बच्चों, इस चैनल पे जो पहले वीडियोस आ रहे थे, वो जो जिस भी टॉपिक पे वीडियो आ रहे थे वो सारे ग्रेजुएशन लेवल वाले टॉपिक्स थे, ठीक है बच्चों। तो अभी से हम लोग क्या करेंगे, इस, इस चैनल पे NCERT physics, ठीक है, NCERT का physics class 11 एंड क्लास 12 दोनों पढ़ेंगे, ठीक है। पूरा टॉपिक जो भी रहेगा NCERT टेक्स्ट बुक का, ठीक है। तो इससे आपको मालूम भी पड़ जाएगा कि NCERT को रीड कैसे करना है, ठीक है बच्चों। सो चलिए शुरू करते हैं। अब हम लोग, मैं जो है पहला चैप्टर स्टार्ट नहीं कर रहा हूँ, फर्स्ट चैप्टर नंबर 2 से स्टार्ट कर रहा हूँ। चैप्टर नंबर 1 बच्चों आपका फिजिकल वर्ल्ड है, जो कि एक सेल्फ स्टडी टाइप का है, ठीक है। अगर आप चाहो तो मैं उसका भी वीडियो बना, बना, बना दूंगा, ठीक है। लेकिन हम लोग स्टार्ट करते हैं फिलहाल चैप्टर नंबर 2 से, जो कि वेरी इंपॉर्टेंट है, यहीं से स्टार्ट होता है, ठीक है। सो चलिए शुरू करते हैं। अब यूनिट्स, अगर मैं यूनिट्स की बात करूं बच्चों, ठीक है, तो यूनिट्स में कैसा कि सपोज़ ये मेरा एक स्केल है, ठीक है। अगर मैं इसकी बात करूं कि ये 28 का है, ठीक है, तो आप बोलोगे 28 का क्या है, 28 का व्हाट 28, तो मैं बोलूँगा 28 सेंटीमीटर का है। तो आप क्या समझोगे कि हाँ ये यहाँ पे लेंथ की बात हो रही है, है ना बच्चों। तो वैसे ही अगर मैं कहीं पे भी यूनिट लगाता हूँ किसी का भी, जैसे मैंने यहाँ पे सेंटीमीटर बोला तो आपने क्या पहचान लिया कि वो लेंथ है, ठीक है। अब जैसे वही मैं बात करूँ 28 सेंटीमीटर मैंने बोला तो ये आपका लेंथ हो गया। क्यों, क्यों आपने बताया? क्योंकि ये सेंटीमीटर की वजह से। अब मैं वही बात करूँ 28 सेंटीमीटर क्यूब, तो इस यूनिट की वजह से आप क्या बताओगे कि ये वॉल्यूम की यहाँ पे बात चल रही है, ठीक है। अगर वही मैं बोलूँ 28 केजी, तो इस केजी की वजह से आप क्या बोलोगे कि यहाँ पे मास की बात चल रही है, है ना बच्चों। तो ये यूनिट जो है, यूनिट, यूनिट, यूनिट हमें क्या बताता है कि वो कौन सा फिजिकल क्वांटिटी है। Unit help us to measure या which we can, unit help us to identify the which is the physical quantity, ठीक है बच्चों। तो ये यूनिट का काम होता है, इसके लिए आपका यूनिट डेवलप को बनाया गया यूनिट को, ठीक है। चलिए अब आगे देखते हैं यूनिट का, तो आप, आपको मालूम पड़ेगा यूनिट क्या होता है। अब बच्चों जो फिजिकल क्वांटिटी होती है, ठीक है, अब जैसे मैं बताया फिजिकल क्वांटिटी को आप लेंथ, वॉल्यूम, मास बोल सकते हो। तो ये दो टाइप में होता है, दो इसमें दो, दो टाइप में डिवाइडेड है। एक हो गया आपका फंडामेंटल, फंडामेंटल क्वांटिटी, ठीक है बच्चों, राइटिंग के लिए माफ़ करना मुझे। दूसरा हो गया आपका डिराइव्ड क्वांटिटी। तो अब देखते हैं इसमें दोनों में क्या फ़र्क है। ये जो फंडामेंटल आपका क्वांटिटी है ये बेसिकली बेस क्वांटिटी है, सबसे बेस क्वांटिटी आपका फंडामेंटल क्वांटिटी में आएगा, मतलब इससे आप बेस किसी को ले ही नहीं सकते। तो हमारे पास वी हैव 7 फंडामेंटल क्वांटिटीज, ठीक है। पहला आपका है लेंथ, पहला आपका लेंथ है, इसका यूनिट क्या रहता है बेसिकली, मीटर हो गया, सेंटीमीटर हो गया, ठीक है, ये अलग अलग सीजीएस वगैरह में लेते हैं, ये मैं आप ये आपको बताऊंगा। दूसरा हो गया आपका फंडामेंटल क्वांटिटी मास। मास को मैं क्या लिखता हूँ, केजी, किलोग्राम, ग्राम, ठीक है। थर्ड, थर्ड आपका क्या आएगा, टाइम। ये तो बेसिक चीज़ है, टाइम हो गया, इसको मैं सेकंड में लेता हूँ, इसका यूनिट। फोर्थ हो गया। अब जैसे ही हम लोगों ने बच्चों फिज़िक्स में आपका एक पार्ट ऐड हुआ जिसको, जिस पार्ट का नाम है इलेक्ट्रिसिटी, ठीक है। जैसे इसके बारे में हमने स्टडी किया तो हमें ये मालूम पड़ा कि जो आपका इलेक्ट्रिक करंट है, जो क्वांटिटी इलेक्ट्रिक करंट है, वो एकदम बेस क्वांटिटी है इलेक्ट्रिसिटी में। तो इसके लिए हम लोगों ने फंडामेंटल क्वांटिटी में करंट को भी ऐड कर दिया, ठीक है, इलेक्ट्रिक करंट को, जिसका यूनिट है आपका एम्पियर, जिसको डिनोट करते हैं ए से, एम्पियर। अब फिफ्थ वाला, फिफ्थ वाला बच्चों, अभी जैसे जैसे हम लोगों ने थर्मोडायनेमिक्स ऐड हुआ फिजिक्स में, तो थर्मोडायनेमिक्स में जो मेन होता है आपका क्या होता है, टेम्परेचर होता है, ठीक है, जिसकी वजह से आपका स्टेट चेंज होता है। स्टेट किसी भी आ, आ, किसी भी इसका आप बोल सकते हो मॉलिक्यूल का स्टेट चेंज होता है, तो उसमें आता है बेस, सबसे बेस आता है टेम्परेचर, ठीक है बच्चों। तो टेम्परेचर को भी फंडामेंटल क्वांटिटी में ऐड कर दिया। अब इसका यूनिट क्या होता है, केल्विन। ये सारे यूनिट मैं लिख रहा हूँ, केल्विन। छठवा की बात करें तो बच्चों अब बात की गई यहाँ पे, अब जैसे लेंथ मास टाइम तो मैंने बात कर लिया, अब लेंथ हम लोग मेजरमेंट ऑफ क्या होता है, जो भी आपका स्केल है उसको हम लोग लेंथ बोलेंगे, ठीक है। अब जैसे बात करते हैं मॉलिक्यूल्स की, अगर बात करें, ठीक है, मॉलिक्यूल्स हो गए, एटम्स हो गए, अगर मैं उनकी बात करता हूँ तो अगर मैं उस, अगर उसकी मैं बात करूँ, यहाँ पे मैं करता हूँ, ये एक, एक मोल हम लोग कितना लेते हैं, एक मोल, उसमें अराउंड बहुत सारे मॉलिक्यूल लेते हैं, उस वो आपका एवोगेड्रो नंबर के जो रहता है ना उतने मॉलिक्यूल लेते हैं, six point zero two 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 ten S to twenty three. तो इस मॉलिक्यूल को, ये जो सारे मॉलिक्यूल्स हैं इसको मेज़र करने के लिए हमने एक, एक क्वांटिटी बनाया जिसका नाम है अमाउंट ऑफ सब्सटेंस, ठीक है, अमाउंट ऑफ सब्सटेंस, सब्सटेंस जिसका यूनिट है आपका मोल। तो मोल क्या चीज़ मेज़र करता है, मोल आपका क्या मेज़र करता है, मॉलिक्यूल्स को मेज़र करता है, ठीक है, जो कि एक मोल है। अगर मैं बात करूँ एक मोल है, ठीक है, तो एक मोल आपका क्या है, एक मोल आपका six point zero two two into ten to twenty three molecule है। अगर मैं बात करूँ यहाँ पे दो मोल है तो ये दो मोल हो गया, दो मोल में, दो मोल में आपके सिक्स पॉइंट दोनों में सिक्स पॉइंट जीरो थ्री, अगर मैं बात करूँ थ्री है तो तीन, यहाँ पे तीन मोल हो गया, ठीक है, थ्री मोल मतलब वन टू थ्री, एक मोल में आपके six point zero two two ten to twenty three molecules होते हैं, ठीक है। तो मॉलिक्यूल्स को मेजर, क्योंकि मॉलिक्यूल्स बहुत छोटा होते हैं, दिखते नहीं है, तो उसको मेजर करने के लिए हम लोग एक मोल बना देते हैं, ठीक है, मोल जिसको, जिससे हम लोग मेजर करते हैं मॉलिक्यूल को। इतना समझा।
अब बच्चों नेक्स्ट आगे सेवेंथ वाला देखते हैं। अब जो बच्चों सेवेंथ वाला है वो है आपका लुमिनस, लुमिनस इंटेंसिटी, ठीक है। अब ये बेसिकली क्या होता है, जो लाइट की इंटेंसिटी होती है, जो लाइट आपकी आ रही है ना लाइट, इसकी इंटेंसिटी मेजर करने के लिए हम लोग एक फिजिकल क्वांटिटी बनाए जिसका नाम है लुमिनस इंटेंसिटी। इसका यूनिट क्या होता है, इसको हम लोग कैंडेला से मेजर करते हैं, ठीक है। तो ये सारे हो गए आपके सेवन जो है फंडामेंटल क्वांटिटी है, और भी दो फंडामेंटल क्वांटिटी में आते हैं, वो मैं आप, अभी आपको बताता हूँ, ठीक है। तो अब डिराइव क्वांटिटी की बात करते हैं फिलहाल। फंडामेंटल दो और क्वांटिटी है, उसको मैं अभी आपको बताऊंगा। तो डिराइव क्वांटिटी जैसे अब मैं पकड़ लेता हूँ वॉल्यूम, ठीक है। तो वॉल्यूम का जो फॉर्मूला है वो क्या है आपका एल क्यूब। तो जो एल है, एल आपका क्या है, लेंथ है, लेंथ जो कि फंडामेंटल क्वांटिटी में आता है। तो ये जो डिराइव क्वांटिटी हम लोग क्या बोल सकते हैं, अब दूसरा एक फॉर्मूला एक और देखते हैं, डेंसिटी, ठीक है। तो डेंसिटी क्या होता है, mass into mass upon volume. अब मास तो फंडामेंटल क्वांटिटी में आता है, बट वॉल्यूम को मैं क्या लिख सकता हूँ, वॉल्यूम को एल क्यूब लिख सकता हूँ। तो एल लेंथ भी फंडामेंटल क्वांटिटी, मास भी फंडामेंटल क्वांटिटी, और यहाँ पे भी एल, एल जो है वो फंडामेंटल क्वांटिटी है। तो बेसिकली डिराइव जो क्वांटिटी है वो फंडामेंटल से ही डिराइव्ड होता है, फंडामेंटल से ही वो डिराइव क्वांटिटी होता है, ठीक है। और कुछ और एक और फॉर्मूला ले लेते हैं, किसका, फोर्स का ले लेते हैं। तो फोर्स भी आपका डिराइव क्वांटिटी है, मास इंटू एक्सेलरेशन। अब एक्सेलरेशन को आप क्या लिख सकते हो, एक्सेलरेशन को मैं वेलोसिटी अपॉन टाइम लिखता हूँ, और वेलोसिटी को मैं डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम लिखता हूँ। तो डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम का स्क्वायर हो जाएगा। तो ये हो गया mass into displacement upon time का स्क्वायर। तो देखो यहाँ पे ये मास है आपका फंडामेंटल क्वांटिटी, टाइम सॉरी ये डिस्प्लेसमेंट है तो ये लेंथ हो गया, लेंथ हो गया आपका फंडामेंटल क्वांटिटी, टाइम, टाइम हो गया आपका फंडामेंटल क्वांटिटी। तो ये भी फंडामेंटल फोर्स भी आपका फंडामेंटल क्वांटिटी से डिराइव्ड है, तो ये डिराइव क्वांटिटी में आ गया। मतलब जो भी फंडामेंटल जो क्वांटिटी से फॉर्मूले बनते हैं ना, उसको हम डिराइव क्वांटिटी में डाल देते हैं, ठीक है बच्चों। तो ये बहुत सारे अभी और, और भी बहुत सारे आएंगे यहाँ पे क्वांटिटीज। तो ये हो गया फंडामेंटल क्वांटिटी और डिराइव्ड क्वांटिटी बच्चों, ठीक है। इतना समझा आपको, फिजिकल क्वांटिटी दो टाइप का होता है, फंडामेंटल एंड डिराइव्ड। अब दो फंडामेंटल और क्वांटिटी है, उसकी मैं अभी बात करता हूँ यहाँ पे। तो बच्चों दो और फंडामेंटल क्वांटिटी में हमारे कौन से, एक है आपका पहला है आपका प्लेन एंगल, ठीक है। तो जो प्लेन एंगल है आपका वो बेसिकली आपने सर्कल देखा होगा, सर्कल तो सबने देखा है। सर्कल क्या होता है, सपोज बहुत बड़ा सर्कल है तो अगर ये आपका रेडियस हो गया, ठीक है। अगर मैं इस छोटे से आर्क की बात करूँ, ये इतना सा मैं लेता हूँ साइड आर्क, तो ये आपका दो रेडियस हो गया, ये आर हो गया, ये आर हो गया, इन दोनों के बीच रेडियस के बीच में एक एंगल थीटा हो गया, और इसको हम लोग आर्क लेंथ एस ले लेते हैं, ठीक है बच्चों। तो अब ये जो है अगर आपने पढ़ा होगा मैथमेटिक्स के फॉर्मूले में, मैथमेटिक्स में नाइन्थ या टेंथ स्टैंडर्ड में, जो आर्क लेंथ होता है, आर्क लेंथ का फॉर्मूला होता है, ठीक है। सो जो भी एंगल होता है बीच वाला, theta is equals to arc length upon radius होता है, ये आपको याद होगा, ठीक है। तो ये हो गया आपका प्लेन एंगल, जिसको प्लेन एंगल को जिसको हम डिनोट करते हैं थीटा से। अब इसका यूनिट क्या है, इसका जो यूनिट है वो है आपका रेडियन। प्लेन, इसका जो यूनिट रहेगा प्लेन एंगल का वो रहेगा आपका रेडियन, ठीक है बच्चों। अब जो दूसरा वाला फिजिकल क्वांटिटी है वो है आपका सॉलिड एंगल, जिसको डिनोट करते हैं डी ओमेगा, ठीक है। ये आपका डी ओमेगा इसको बोलते हैं। तो अब ये बेसिकली क्या होता है, कोन देखा है बच्चों आपने, कोन, कोन जिसमें आइसक्रीम खाते हैं ना, ये देखो बच्चों मैंने कोन बनाया है, ऐसे दिखता है कुछ कोन, ठीक है, अंदर वो एंगल रहता है, ठीक है। ये जो रहेगा ना सर्कल में, सर्कल में आपका वो एंगल रहेगा, सर्कल ये गोल दिख रहा है, तो ऐसा आपका कोन दिखता है। तो बेसिकली आपका कोन कैसा हो गया, ऐसा ऐसा ऐसा, ठीक है। तो ये जो रहेगा ना, ये एक एरिया कवर करेगा, इसको हम लोग बोलेंगे डी ए। ये ये पूरा पार्ट एक एरिया कवर करता है जिसका हम लोग बोलेंगे डी ए एरिया। अब ये एंगल, ये जो अंदर वाला सर्कल में एंगल बनेगा वो हो गया आपका D omega, that is solid angle. तो अभी ये जो एंगल कितना है, ये इस सर्कल में एंगल कितना है, ये हम डिनोट कैसे करेंगे कितना एंगल है, तो उसको डिनोट करने के लिए हमारा जो एंगल बना है वो सॉलिड एंगल बना है, ठीक है। और यहाँ से लेके यहाँ तक डिस्टेंस आर, ये सेम रहेगा, ये दोनों सेम रहेगा, ठीक है, आर। तो इसका जो फॉर्मूला है आपका, जो भी है फॉर्मूला वो होगा D omega is equals to D A upon R square, ठीक है बच्चों। जैसे यहाँ पे थीटा इज इक्वल्स टू ये आर्क लेंथ अपॉन आर था, वैसे ही यहाँ पे एरिया अपॉन यहाँ पे आर स्क्वायर रहेगा बस, क्योंकि वो थ्री डी में रहता है ना बच्चों, थ्री डी में रहता है पूरा। ये सिर्फ टू डी की बात चल रही थी सर्कल में, ये प्लेन एंगल में, ये पूरा थ्री डी में है। तो थ्री डी में आपका एंगल मेजर करने के लिए हम लोग सॉलिड एंगल लेते हैं, ठीक है। अब बच्चों इसका जो यूनिट है, यूनिट जो है उसको हम लोग स्टेराडियन बोलते हैं, स्टेराडियन। ओके बच्चों, अब हम आगे इसके आगे टॉपिक पे बढ़ते हैं। अब बच्चों तीन टाइप के सिस्टम होते हैं, ठीक है। हम लोग मेजरमेंट जो लेते हैं उसके में तीन टाइप के सिस्टम होते हैं। एक होता है सी जी एस, सी मतलब सेंटीमीटर, ग्राम और सेकेंड, जी का ग्राम होता है सेकेंड। दूसरा होता है F P S, F foot होता है, पाउंड सेकेंड। और जो आपका एम के एस होता है जो कि मीटर होता है, ठीक है, ये मीटर लिख दिया मैंने, मीटर के का किलोग्राम और सेकेंड। तो बेसिकली हम लोग बच्चों ज़्यादातर एम के एस सिस्टम ही इस्तेमाल करते हैं, जिसको हम लोग एम के एस सिस्टम जो जिसका दूसरा नाम हम लोग एस आई यूनिट भी बोलेंगे, ठीक है। तो हम लोग बेसिकली जो एस आई यूनिट रहता है ना, उसको हम लोग एम के एस सिस्टम ही कंसिडर करते हैं, ठीक है बच्चों। एम के एस सिस्टम में जो भी यूनिट रहेगा उसको हम एस आई सिस्टम में कंसिडर करते हैं। चलो ठीक है, ये सिस्टम हो गया, तीन सिस्टम आगे देखते हैं। अब बच्चों कैसा है कि आपका जो Measurement of Length होता है, ठीक है, वो हम लोग लेंथ, अब नेक्स्ट टॉपिक है आपका जो कि Measurement of Length है, जो कि आपका 2.3 वाला टॉपिक है टेक्स्ट बुक में, NCERT के टेक्स्ट बुक में। तो ये जो रहता है बेसिकली हम लोग मीटर्स, अगर ten S to minus three metre से लेके ten S to two metre तक मेजर करना है तो हम लोग मीटर स्केल से मेजर कर सकते हैं, है ना। मीटर स्केल आता है आपका, सेंटीमीटर वाले से भी मेजर, अभी जो मैंने दिखाया था ये, ये स्केल से भी 30 सेंटीमीटर तक का, 15 का मेजर हो सकता है ना। तो मीटर स्केल भी आता है, एक मीटर तक हम लोग मेजर कर सकते हैं, अराउंड ten S to two metre तक हम लोग मेजर कर सकते हैं जो मीटर स्केल आता है। बट अगर छोटा डिस्टेंस की बात करें ten S to minus four metre तक, तो वो हम लोग वर्नियर कैलिपर से मेजर करते हैं। बट उससे भी छोटा डिस्टेंस की अगर बात करें तो हम वो स्क्रू क्रॉच या फिर स्फेरोमीटर होता है। अगर आप नेट पे सर्च मारेंगे तो आपको मालूम पड़ जाएगा कैसा दिखता है ये दोनों, ठीक है। और ये भी वर्नियर कैलिपर, इससे हम लोग ten S to minus five metre तक मेजर कर सकते हैं। अब बात क्या आती है बच्चों, यहाँ प्रॉब्लम दिक्कत क्या आती है कि अगर टेन एस टू टू से बड़ा रहा तो डिस्टेंस, सन और अर्थ के बीच में डिस्टेंस रहा तो, तो कैसे मेजर करेंगे, ठीक है। और ये जैसे मॉलिक्यूल, आ, ये आपका ten S to minus four, और जैसे मॉलिक्यूल का अगर मुझे लेंथ जानना है तो कैसे मालूम पड़ेगा, है ना बच्चों। मॉलिक्यूल हो गया या उससे भी छोटा object ten S to minus five से भी छोटा अगर मुझे आ, किसी का डिस्टेंस मेजर, अपना लेंथ मेजर करना है तो कैसे मालूम पड़ेगा। तो अभी आता है हमारा टॉपिक एस्टिमेशन ऑफ, इसके अंदर सब टॉपिक है estimation of large distance and estimation of small distances. तो बच्चों Measurement of Large Distance हम लोग कैसे करते हैं, आ, एक होता है पैरेलैक्स मेथड करके, ठीक है बच्चों। अब पैरेलैक्स मेथड में पैरेलैक्स क्या होता है पहले वो देखते हैं। तो बच्चों अगर मैं इसकी बात करूँ, ये सपोज ये मार्कर है और ये जो पीछे है ना ये, ये बोर्ड नहीं, ये दीवार है या फिर बोर्ड ही आप पकड़ लो, ठीक है। तो अगर मैं इसको लेफ्ट आंख बंद करता हूँ पहले मैं और राइट आंख से देखता हूँ, तो सपोज, सपोज ये जो है ना, ये जो मेरा मार्कर है ये मुझे यहाँ पे दिखेगा, ये मुझे इसका जो रिफ्लेक्शन है, इसका रिफ्लेक्शन मुझे यहाँ पे दिखेगा, ठीक है। सपोज मैं बोल रहा हूँ, वैसे तो यहाँ पे दिख रहा है लाइट की वजह से, लेकिन मैं, मैं आपको बता रहा हूँ कि अगर मैं लेफ्ट आंख बंद करूँ और राइट आंख से देखूँ इस मार्कर को तो मेरा रिफ्लेक्शन यहाँ पे दिख रहा है, ठीक है। वही अगर मैं राइट आंख को बंद करूँ और इसको लेफ्ट आंख से देखूँ, ठीक है, लेफ्ट आंख से देखूँ तो मेरे, मेरा जो यहाँ पे दिख रहा था वो मेरा यहाँ पे मार्कर थोड़ा दिखेगा दीवार पे, है ना, दीवार पे दिखेगा, यहाँ पे मार्क किया, ये बोर्ड पे। तो अब देखो पहले यहाँ पे दिख रहा था, अगर मैं लेफ्ट आँख बंद किया था तो राइट आँख से देख रहा था, और जब राइट आँख बंद किया और लेफ्ट आँख से देख रहा था तो यहाँ पे दिख रहा था, मतलब दोनों में फ़र्क आ गया ना। तो ये हो गया आपका पैरेलैक्स, ठीक है। ये दोनों पैरेलैक्स इसको ही बोलते हैं। एक आँख से देखो तो अलग ही उसका जो वो रिफ्लेक्शन होता है वो अलग दूसरे एक जगह पे दिखता है, दूसरे आँख से देखो तो उसका रिफ्लेक्शन दूसरी जगह पे दिखता है, ठीक है, बैकग्राउंड में। तो इसको हम लोग पैरेलैक्स बोलते हैं, ठीक है बच्चों। तो अब पैरेलैक्स मेथड से हम लोग कैसे निकाल सकते हैं। अब सपोज, सपोज मैं बात करता हूँ, ये आपका अर्थ है, ठीक है, काफ़ी छोटा बना दिया मैंने अर्थ, ये आपका सन है, तो ये अर्थ हो गया, ये सन। तो सपोज सम लिख दिया मैंने सन। तो सपोज एक बंदा यहाँ पे खड़ा है और एक बंदा यहाँ पे खड़ा है, और दोनों से डिस्टेंस ये जो रहेगा डी रहेगा, ये आपका कैपिटल डी रहेगा, ठीक है। और ये दोनों के बीच में एंगल बन रहा है ये थीटा, ठीक है। और ये इन दोनों बंदे के बीच में जो डिस्टेंस रहेगा वो स्मॉल डी रहेगा, ठीक है। तो अगर मैं बात करूं, ये सन है, ये सेंटर आप पकड़ के चलो, ठीक है। तो अगर मैं बोलूँ कि ये बहुत बड़ा सर्कल बनता है, बहुत बड़ा, अगर आप बात करो तो सीधी सी बात है ना, इतना बड़ा आपका वो सर्कल ही बनेगा। अगर आप अर्थ से सन तक का मेजरमेंट ले रहे हो तो सर्कल बहुत बड़ा बनेगा। तो ये जो है ना अर्थ का, ये मैं छोटा सा पार्ट में मेजर कर आर्क लेता हूँ, आर्क, ठीक है, जो कि आपका डी से, स्मॉल डी से हम लोग उसको डिनोट करेंगे। तो यहाँ पे ये जो कैपिटल डी है वो आपका सेम रहेगा, ठीक है। तो अ-, अभी हम लोग ने देखा था प्लेन एंगल में, प्लेन एंगल में फॉर्मूला क्या होता है, theta is equals to arc length upon radius, यही होता है। तो यहाँ से आपका को-, अगर मैं, मुझे इसमें से कोई भी दो चीज़ का वैल्यू पता है, या तो मुझे इसका पता है, या तो मुझे इसका पता है, या तो मुझे इसका पता है, ठीक है, कि कोई भी मुझे दो वैल्यू पता है तो मैं एक वैल्यू निकाल सकता हूँ। अगर मुझे ये दोनों पता है तो मैं इन दोनों के बीच का एंगल निकाल सकता हूँ। अगर मुझे ये थीटा पता है और ये, अ, डिस्टेंस पता है तो मैं ये डायमीटर ऑफ द अर्थ निकाल सकता हूँ, है ना, स्मॉल डी, ये इसको हम लोग डायमीटर ही बोलेंगे ना। तो इस थीटा को हम लोग यहाँ पे क्या बोलते हैं, पैरेलैक्स, पैरेलैक्स एंगल, ठीक है बच्चों। तो ये थीटा अपना हमारा क्या हो जाएगा, पैरेलैक्स एंगल। सो ऐसे हम लोग मेजरमेंट ऑफ लार्ज डिस्टेंस करते हैं बाय पैरेलैक्स। तो ये आई होप ये आपको समझ में आ जा, आ गया होगा। इसके ऊपर अभी कुछ न्यूमेरिकल्स आपको सॉल्व एग्जांपल में दिए हुए हैं, तो वो ज़रा कर लेते हैं, ठीक है बच्चों।
अब बच्चों ये solve example number one, example number one हम लोग देखते हैं 2.1। तो हम, मैं भी इसमें, इसमें से पूरा मैं नहीं कराऊंगा एग्जाम्पल, कुछ कराऊंगा, ठीक है, क्योंकि ऐसा मुझे लगता है कि आप लोग के लिए डिफिकल्ट लगेगा। तो इसमें क्या बोला है, calculate the angle of 1 degree 1 minute and 1 second in radian. Angle हम लोग बेसिकली रेडियन में ही लेते हैं ना, उसका यूनिट आपका रेडियन था। तो यहाँ पे दिया हुआ है 360 degree is equal to 2 pi, 1 degree is equal to 60 minute और 1 मिनट इज इक्वल टू 60 सेकेंड, ठीक है। तो इसका हम लोग कैलकुलेट करते हैं। चलिए बच्चों कैलकुलेट करते हैं। तो ये एग्जाम्पल नंबर क्या है, कौन सा है, एग्जाम्पल नंबर 2.1 है। तो उसमें आपको दिया है कि, अ, फाइंड क्या करना है, पहले दिया क्या है 360 degree is equals to 2 pi, ये दिया है, ठीक है। तो क्या मैं दोनों जगह पे 180 180 से डिवाइड करूँ, 180 डिग्री ये हो गया 180, तो ये हो जाएगा 2, ये हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा 2 वन जा 2। ये इसको आप एक काम करो, इसको डिवाइड मत करो, इसको 180 रहने दो, ऐसे ही रहने दो एज इट इज़, ठीक है बच्चों। ये 2 अपॉन वन एटी रहने दो, इसको कैंसिल हो गया, ये 2 हो गया। तो यहाँ क्या आया, therefore 2 is equals to 2 pi upon 180। तो यहाँ पे 2 2 चला जाएगा, है ना, 2 इधर आएगा तो डिवाइड हो जाएगा, तो ये 2 2 कैंसिल हो जाएगा, बचेगा यहाँ पे 1। तो आपको यहाँ पे 1 डिग्री कितना आ रहा है, पाई बाय 180 रेडियन आ रहा है। तो 1 डिग्री का वैल्यू आपको मिल गया, that is pi by 180 radian, ठीक है। तो यहाँ पे ये देखो बच्चों, यहाँ पे आप ध्यान रखना, ये 1 डिग्री होता है, ये 1, ये एक डंडी रहा तो मिनट होता है, और ये 1 सेकेंड होता है, ठीक है। तो इन तीनों का वैल्यू हम लोग को डिग्री में निकालना है, मतलब रेडियन में निकालना है। तो 1 डिग्री का तो अपने को मिल गया है, 1 डिग्री का क्या है, 1 डिग्री का है पाई बाय 180। अब आपको क्या करना है कि पाई की वैल्यू लगानी है यहाँ पे 3.14 अपॉन 180, 3.14 डिवाइड बाय 180 करेंगे, ठीक है। तो इसको हम लोग कैसे कर सकते हैं, दोनों को आप, अ, मल्टीप्लाई कर दो 100 से, सो 314 अपॉन वन एट डबल एट जीरो जीरो, इसको आप डिवाइड करोगे, डिवाइड तो थोड़ा डिफिकल्ट होगा बट आ जाएगा, ठीक है। तो अप्रॉक्सीमेट अगर 2 पॉइंट तक भी लिखेंगे तो भी चलेगा। तो बच्चों इसका जो वैल्यू है वो ये आता है 1.745 into ten S to minus two radian. किसका आया, 1 डिग्री का है। अब हमको निकालना है 1 मिनट का, 1 मिनट का कितना रेडियन आएगा, ठीक है। तो आपको पता है कि 1 मिनट का निकालना है, ठीक है। तो लेकिन आपको एक चीज़ क्या पता है कि 1 डिग्री वो टेक्स्ट बुक में भी दिया हुआ है 60 मिनट होता है, टेक्स्ट बुक में दिया हुआ है, गिवन है वो। तो ये 1 डिग्री में आपको रेडियन पता है कितना होता है, 1.745 into ten raise to minus two radian होता है, ठीक है। तो मुझे किसका निकालना है, 1 मिनट का निकालना है, आपको पता ही नहीं कितना, तो लेट्स से एक्स रेडियन है ना, लेट्स से एक्स रेडियन। तो अब मैं क्या करूँगा, क्रॉस मल्टीप्लाई इसको इससे, इसको इससे, तो क्रॉस मल्टीप्लाई करता हूँ तो एक्स इंटू सिक्सटी Is equals to one point seven four five into ten raise to minus two into one. अब ये सिक्सटी इधर आएगा तो डिवाइड हो जाएगा, ठीक है, इसको हटा देते हैं फिर यहाँ पे। सो, अब इसको डिवाइड करते हैं। अगर मैं इसको डिवाइड करूँ, सो अब क्या कर सकते हो, ये वन डिग्री वन मिनट को भी हटा देता हूँ, इंटू वन मतलब वही हो गया ना, वही टर्म हो गया। अब ये सिक्सटी को मैं क्या लिख सकता हूँ, six into ten raise to one. अब ये टेन रेस टू वन को मैं ऊपर लेके जाता हूँ ऊपर, तो ten raise to minus one हो जाएगा, ठीक है। तो ये ten raise to minus one हो गया। अब बच्चों आप इन इस दोनों को डिवाइड कर दो। अगर आप डिवाइड सिक्स से डिवाइड करोगे तो इसकी वैल्यू आती है आपकी। तो बच्चों अगर इस इन दो, अगर मैं सिक्स इस चीज़ को सिक्स से डिवाइड करता हूँ तो मुझे ये चीज़ मिलता है, और ये हो गया आपका ten raise to minus three, ठीक है। तो टेक्स्ट बुक में आपका ten raise to minus four के टर्म में दिया तो उसमें ही कर देते हैं। अब देखो कैसे करते हैं, ये याद रखना, पॉइंट हम लोग कैसे शिफ्ट करते हैं। अब बच्चों ये आपका पॉइंट है, आपको नंबर लेके जाना है लेफ्ट साइड में, पॉइंट के लेफ्ट साइड में। तो अगर मैं नंबर लाइन की बात करूँ बच्चों तो ये होता है ज़ीरो, यहाँ पे होता है माइनस, यहाँ पे होता है प्लस। तो आप क्या करो, ये जो पॉइंट है ना उसको ज़ीरो कंसिडर करो। तो आप नंबर को कहाँ लेके जा रहे हो, लेफ्ट में, मतलब मैं नंबर को लेफ्ट में लेके जा रहा हूँ तो माइनस, जो भी टेन रेस टू जो पावर आएगा वो माइनस में आएगा। कितना नंबर लेके जा रहे हो, एक ही नंबर लेके जा रहा हूँ ना, तो टेन रेस टू माइनस वन, ठीक है बच्चों। तो ये हो गया two point nine zero eight into ten raise to minus one. वही मैंने बोला ना लेफ्ट साइड में लेके आ रहा हूँ, कितना नंबर, एक नंबर, तो टेन रेस टू माइनस वन लगाऊंगा और ये एज इट इज़ हो गया। तो फिर ये हो गया आपका ten raise to minus four, ठीक है बच्चों, रेडियन। तो ये आपका वन मिनट जो है इतना आ गया, वन मिनट इतना रेडियन आ गया। ये आपका बेसिकली एक्स की वैल्यू है ना, बट एक्स को हम लोगों ने क्या लिया था यहाँ पे, एक्स को हम लोगों ने वन मिनट ही लिया था ना, तो वन मिनट आपका कितना रेडियन आ गया, इतना रेडियन, two point nine zero ten raise to minus four. अब हम लोग वन मिनट का निकाल लिए, अब किसका निकालेंगे, वन सेकेंड का निकालेंगे, इसको हम लोग सेकेंड बोलते हैं, उसका कितना रेडियन आएगा वो देखते हैं। तो बच्चों हम लोग को वन सेकेंड का फाइंड करना है ना, कितना रेडियन आएगा, जो फाइंड करते हैं। अब आपको पता है कि वन मिनट कितना होता है, सिक्सटी सेकेंड होता है, ये हमने अब टेक्स्ट बुक में भी आपका गिवन हुआ है, ठीक है, गिवन दिया हुआ है। तो बट अपने को वन मिनट का पता है क्या है कि two point nine zero eight into ten raise to minus four, ये पता है रेडियन है, है ना। तो हमको कितने किसका निकालना है, वन सेकेंड का निकालना है। वन सेकेंड का आपको पता नहीं, लेट से एक्स रेडियन, ठीक है, वही सेम क्रॉस मल्टीप्लाई, तो क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो x is equals to two point nine zero eight into ten raise to minus four upon sixty.
ठीक है बच्चों, अब सिक्सटी को मैं टेन इंटू इसको क्या लिख सकता हूँ, into ten raise to one और टेन रेस टू इधर वो माइनस वन ऊपर आ जाएगा। ठीक है, बाय लॉ ऑफ इंडाइसेस। अब इन दोनों को मैं डिवाइड कर दूंगा। सो, अगर मैं डिवाइड करता हूँ तो बच्चों क्या मिलता है, zero point four eight four seven ऐसा कुछ मिलेगा। आप तीन नंबर भी ले सकते हो। तो ये हो गया ten S to minus five, but आपके टेस्ट में टेन एस टू माइनस सिक्स के टर्म दिया हुआ, सिक्स के टर्म में दिया हुआ है। तो बच्चों वही चीज़ हो गया, क्या होगा four point eight four seven into ten raise to minus one into ten raise to minus five. तो बच्चों ये हो गया four point eight four seven into ten raise to minus six radian. तो ये आपका किसका आया, वन सेकेंड का आया। वन सेकेंड मैंने एक्स लिया था ना, एक्स रेडियन, तो one second is equal to x is equal to ये चीज़ आया। तो आपका वन सेकेंड का भी मिल गया, इतना रेडियन आया। ठीक है बच्चों, तो हम लोग इसको ऐसे सॉल्व करेंगे। अब ये याद रखना, आप हमेशा याद रखना कि वन डिग्री कितना होता है, सिक्सटी मिनट होता है। वन मिनट कितना होता है, सिक्सटी सेकेंड होता है। ठीक है, अब मिनट को हम लोग एक डंडी मारते और सेकेंड को हम लोग दो डंडी मारते ऊपर। तो ये चीज़ वेरी इंपॉर्टेंट है, ये चीज़ याद रखना, इससे हम लोगों ने निकाला हुआ है। और ये चीज़ आपका टेक्स्ट में दिया भी हुआ है तो इसे कोई इशू नहीं है, बट कभी कभी आपको नहीं भी दिया रहेगा। ठीक है बच्चों, तो अभी हम लोग आगे नेक्स्ट वाले सम पे चलते हैं। अब बच्चों नेक्स्ट इसमें सम के में क्या दिया है, ये आपका एग्जाम्पल नंबर टू पॉइंट टू। ठीक है, इसमें आपको क्या दिया, मैं क्वेश्चन नहीं रीड कर रहा हूँ, आपको डायरेक्ट बता रहा हूँ। क्वेश्चन आप रीड कर लेना, टेक्स्ट बुक तो आपके पास सबके पास रहेगा, टेक्स्ट बुक नहीं होगा तो आप ऑनलाइन वो है, ऑनलाइन इसका अवेलेबल है NCERT का। तो इसमें आपका क्या दिया है कि एक बंदा है पॉइंट ए पे पहले खड़ा है, और ये जो है ना ये, ये सी, ये सी पूरा एक टावर है। ठीक है, वो जो बंदा है पॉइंट ए पे पहले खड़ा है, तो वो टावर के नीचे जस्ट खड़ा है आप बोल सकते हो। ठीक है, तो वो टावर के एकदम ऊपर देख रहा है, डिस्टेंट ऑब्जेक्ट मतलब सबसे बहुत आसमान में और एक ऑब्जेक्ट है, पकड़ लो आप, आसमान में ऑब्जेक्ट है उसको देख रहा है वो। ठीक है, जब वो पॉइंट ए पर है तब भी, मतलब वो टावर के पास में एकदम। अब क्या होता है कि वो टावर से हंड्रेड मीटर दूर जाता है, पॉइंट बी पर जाता है, वो भी वापस वही डिस्टेंस ऑब्जेक्ट को देखता है, उसी ऑब्जेक्ट को देखता है जो कि आसमान में है। ठीक है, तो उसको तो वो पैरेलल दिखेगा क्योंकि बहुत दूर है ना वो। तो अब क्या हुआ है कि ये सी से लेके बी तक मैंने एक लाइन बना दिया, और इन दोनों के बीच में पहले जब जो मैन था, वो जो बंदा था, वो जो आदमी था, वो पहले इधर खड़ा था टावर के पास में, फिर टावर से हंड्रेड मीटर दूर चला गया, तो दोनों के बीच में एक एंगल बनता है थीटा। ठीक है, तो इसमें आपको पूछा है कि जब मैन टावर के पास खड़ा था, दैट इज पॉइंट ए पे खड़ा था, तभी उसका distance tower C at point C से कितना था। ठीक है, टावर सी से कितना था, मतलब ए सी बेसिकली आपको फाइंड करना है यहाँ पे। ठीक है बच्चों, और थीटा यहाँ पे दिया है फोर्टी डिग्री और ये दिया है हंड्रेड डिग्री। तो बच्चों टेन थीटा से आप क्या वैल्यू नहीं निकाल सकते, निकाल सकते हैं ना। तो टेन थीटा का आप फॉर्मूला लगाओ, टेन थीटा क्या होता है, ऑपोजिट अपॉन एडजेसेंट, तो उससे आपका एग्जाम्पल नंबर टू पॉइंट टू भी आ जाएगा। ठीक है बच्चों, अब हम लोग नेक्स्ट एग्जाम्पल पर चलते हैं, एग्जाम्पल नंबर टू पॉइंट थ्री।
तो बच्चों अब एग्जाम्पल नंबर हम लोग 2.3 देखते हैं, ठीक है। अब 2.3 मैंने आपको बताया था, याद है, Measurement of Large Distances कैसे करते हैं, पैरेलैक्स मेथड में अर्थ और सन को लिया था, सेम वैसे ही है, ठीक है। यहाँ पे बस मून लगा दिया अर्थ, अ, सन के बदले, और बीच में थीटा आपका एंगल दिया हुआ है, तो करते हैं, ठीक है। तो एग्जाम्पल नंबर 2.3, सो इसमें आपको क्या बोला है कि ये एक अर्थ है और ये मून है। तो अर्थ के दो डायमेट-, डायमेट्रिकली अपोजिट, अ, पे दो, एक दो पॉइंट है, ठीक है बच्चों, एक ए है एक दूसरा बी है, और ये आपका मून है। लेट से एम ले लेता हूँ, मून, मून को एम ले लेते हैं। सो दोनों के बीच में, अ, दोनों के बीच में एक एंगल बन रहा है, ए और बी के बीच में एक एंगल बन रहा है जो कि थीटा है आपका। वो थीटा आपका गिवन दिया हुआ है, कितना दिया है कि 1 डिग्री 54 मिनट, ये आपका थीटा दिया हुआ है। और इसमें क्या दिया हुआ है, दोनों जो ये जो डायमीटर है ए और बी के बीच में डिस्टेंस है जिसको हम डायमीटर बोलेंगे, वो कितना दिया है, वो दिया है आपका डी, इधर स्मॉल डी ले लेते हैं, वो दिया हुआ है आपका 1.276 into ten raise to seven metre दिया हुआ है, ठीक है बच्चों। ये आपका डी दिया हुआ है, ये आपका थीटा दिया हुआ है। अब बोला क्या फाइंड करने के लिए, बोला है कि distance of the moon from the earth, मतलब अर्थ से ये मून का डिस्टेंस कितना रहेगा, ठीक है। ये दोनों सेम ही रहेगा, लेट से डी ले लेता हूँ, कैपिटल डी दोनों को। तो अभी हम लोगों ने इसके पहले, अ, बताया था ना Measurement of Large Distances, मैंने आपको बताया था, यहाँ पे अर्थ, अ, सन लिया था, तो क्या रहता है, theta is equals to arc length upon radius, यही होता है। सो मैं उधर फॉर्मूला लिख देता हूँ, theta is equals to arc length, arc length यहाँ पे क्या है, डी है, अपॉन रेडियस डी है। सो इस फॉर्मूले से हम लोग क्या निकालना है, डी निकालना है, तो डी आपका क्या होगा, डी बाय थीटा, ये होगा, ठीक है। इस फॉर्मूले से हम लोग को डी आएगा। बट अगर मैं इधर थीटा की बात करता हूँ, थीटा जो है आपका बच्चों वो रेडियन के फॉर्म में नहीं दिया है, एंगल। हम लोगों ने प्लेन एंगल का यूनिट क्या पढ़ा था, रेडियन, है ना, बट रेडियन के फॉर्म में तो दिया नहीं है। तो हम क्या करेंगे, इस चीज़ को रेडियन में कन्वर्ट करेंगे। अब बच्चों जो एग्जाम्पल नंबर 2.1 था उसमें हम लोगों ने 1 डिग्री देखा था कितना रेडियन होता है, बट इसमें भी अगर ऐसा अगर आपको क्वेश्चन देते हैं तो आपको गिवन देंगे, ठीक है, 1 डिग्री इज इक्वल टू इतना रेडियन या जो भी रहेगा उसके हिसाब से आपको गिवन देंगे, ठीक है बच्चों। तो अभी हम लोग इसको निकालते हैं, लेट्स। तो बच्चों हमारा जो 1 सेकेंड है वो कितना रेडियन मिला था, याद है कुछ? अ, हम लोगों ने एग्जाम्पल नंबर, अ, 2.1 में देखा था ना, अ, तो उसमें मिला था कुछ 4.847, है ना, into ten raise to minus four radian मिला था। तो बच्चों आपको ये 1 सेकेंड का याद रखना है। अब हम लोग बात करते हैं थीटा की। थीटा कितना है इधर, 1 डिग्री 54 मिनट। हम लोग क्या करते हैं, इस पूरे टर्म को ना सेकंड में कन्वर्ट कर देते हैं, ठीक है। सेकंड में आप कब-, कभी भी आएगा ना तो सेकंड में आप कन्वर्ट कर दो। सेकंड इज बेसिकली ईजी रहता है, ठीक है। डिग्री में भी कर सकते हैं इस सबको पूरे को, बट मैं सेकंड में कन्वर्ट कर देता हूँ, क्योंकि जो टाइम, अगर टाइम अगर सेकंड की बात की जाए तो वो फंडामेंटल क्वांटिटी में आता है, ठीक है। तो मैं इसको सेकंड में कन्वर्ट करता हूँ, तो वन डिग्री, वन डिग्री जो है आपका, वन डिग्री कितना मिनट होता है? हाँ बच्चों, वन डिग्री होता है सिक्सटी मिनट, प्लस आपका फिफ्टी फोर मिनट दिया हुआ है, तो ये टोटल कितना हो गया, वन वन फोर मिनट हो गया, ठीक है। अब वन वन फोर मिनट हो गया। अब आपको पता है कि वन मिनट कितना सेकंड होता है, वन मिनट इज सिक्सटी सेकेंड, तो इतना मिनट कितना सेकंड होगा, सॉरी सिक्सटी सेकेंड, तो इतना मिनट कितना होगा, इंटू कर दो, ठीक है, वन मिनट, तो वन वन फोर मिनट कितना सेकंड होगा, लेट्स से एक्स, तो दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका एक्स आ जाएगा। तो therefore x is equals to sixty into one one four. अब इन दोनों को मल्टीप्लाई करते हैं, ठीक है। तो मल्टीप्लाई करने के बाद तो बच्चों इन दोनों को मैं मल्टीप्लाई करता हूँ तो कितना आता है, सिक्स एट फोर ज़ीरो। तो ये सिक्स एट फोर ज़ीरो क्या आया, सेकेंड, इतना आपका सेकेंड होगा। मतलब ये जो भी है आपका वन डिग्री फिफ्टी फोर मिनट्स, उसका सेकेंड में अगर मैं करूँ तो इतना आता है सेकेंड, ठीक है बच्चों। तो अब सेकेंड में मेरे को मिल गया, लेकिन मुझे पता है कि वन सेकेंड इतना रेडियन होता है, तो क्या मैं इतने सेकेंड का मैं निकाल सकता हूँ इतना रेडियन? चलो करते हैं फिर इसको। तो बच्चों मैंने पूरा रफ करके वापस लिख दिया, ठीक है। और जो डायमीटर है आपका वन सेकेंड इतना होता है रेडियन, और थीटा जो आपका सेकेंड में मिला वो इतना मिला, तो इतना तो मुझे मिल गया। अब इतना सेकेंड का, एक सेकेंड का इतना रेडियन होता है, तो इतना सेकेंड का कितना रेडियन होगा, लेट से मैं ले लेता हूँ एक्स, फिर वही इन दोनों को क्रॉस मल्टीप्लाई, ठीक है। तो अगर मैं फिर एक्स रेडियन मतलब एक्स इज इक्वल्स टू कितना हो जाएगा, x is equals to six eight four zero into four point eight four seven into ten raise to minus four radian, ठीक है बच्चों। अब इन दोनों को मल्टीप्लाई करते हैं, तो इन दोनों को मल्टीप्लाई करने के बाद तो बच्चों अगर दोनों को मैं मल्टीप्लाई करता हूँ तो मुझे ये टर्म मिलता है, इन दोनों को मल्टीप्लाई किया तो सो ये हो गया ten raise to minus four के टर्म में। तो मैं क्या कुछ पॉइंट इसमें दे सकता हूँ ten raise to minus four से, तो मैं उसमें देता हूँ, ठीक है, या फिर ऐसे ही आप रखो चाहिए तो, नहीं तो इसको एक काम करते हैं थ्री पॉइंट में कर देते हैं, डिवाइडिंग के लिए ईजी होगा, ठीक है। अगर डिवाइडिंग होगा ना यहाँ पे, क्योंकि थीटा है ना, ये ये चीज़ आपका क्या है, थीटा है, तो थीटा यहाँ पे डिवाइड में है, तो ये बहुत बड़ा नंबर है, इसको डिवाइड करेंगे तो ज़्यादा नंबर आ जाएगा, इसलिए हम लोग इसका पॉइंट कम कर देते हैं, ठीक है बच्चों। सो पॉइंट इसका अगर कम करेंगे तो अब देखो इसमें कैसा होगा, ये टेन टू माइनस फोर है, तो मैंने बताया ये माइन जो पॉइंट है आपका पॉइंट, ये किधर जाएगा, लेफ्ट में जाएगा, लेफ्ट में, ठीक है। ये आप इसमें क्या दे रहे हो, माइनस दे रहे हो ना, माइनस दे रहे हो, टेन इस टू माइनस दे रहे हो, तो ये जो भी रहेगा ना पॉइंट वो लेफ्ट में जाएगा। माइनस आप इसमें दे रहे हो तो इसके लिए जो पॉइंट है ना, पॉइंट और नंबर लाइन की बात करो तो ये ज़ीरो होता है, तो इसको आप पॉइंट कैसे, ये साइड माइनस ये साइड प्लस। तो मैं लॉजिक की बस बात कर रहा हूँ, यहाँ पे लॉजिक कैसे लगाना है। तो आप माइनस टू, अगर मैं suppose ten S to minus two इधर देता हूँ, टेन एस टू माइनस टू यहाँ पे रखता हूँ, तो, तो बच्चों <coughs> आ, तो कैसे होगा ये बच्चों, एक यहाँ पे मिस्टेक हो गया है, ठीक है। ये जो वन सेकेंड है ना, ये टेन एस टू माइनस सिक्स है, माइनस फोर नहीं है, तो ये हो गया माइनस सिक्स, ये भी हो गया माइनस सिक्स। तो अब देखो मैं माइनस फोर इधर दूंगा तो माइनस फोर जो पॉइंट है ना वो लेफ्ट साइड माइनस चार नंबर के बाद चला जाएगा, तो वन टू थ्री फोर, तो चार नंबर के बाद जब पॉइंट आएगा तो टेन एस टू माइनस फोर मैंने इसको दे दिया, तो three point three one five into ten S to minus two होगा, क्योंकि मैंने माइनस फोर इधर दे दिया ना, तो जो जो भी पॉइंट है आपका लेफ्ट साइड में चला गया, क्योंकि माइनस आपका लेफ्ट इधर ही होता है ना लेफ्ट साइड में, सो रेडियन हो गया, ठीक है। सो जो थीटा है आपका वो इतना आया three point three one five into ten S to minus two radian. So भाई आप अभी इस, इस फॉर्मूले में डालते हैं कैपिटल डी, तो फिर कैपिटल डी आपका कितना आएगा, लेट्स सी फाइंड करते हैं। तो बच्चों कैपिटल डी के बदले मैं स्मॉल डी का कैपिटल डी का फॉर्मूला लगाया, तो स्मॉल डी का वैल्यू और थीटा के वैल्यू मैंने डाल दिया, ठीक है। अब इसको हम लोग डिवाइड कर, टेन एस टू माइनस टू ऊपर जाएगा तो क्या बन जाएगा, ये हो जाएगा आपका, ये क्या बन जाएगा बताओ आप, क्या बन जाएगा। तो बच्चों ये जो है आपका, ये माइनस टू ऊपर गया तो तो टेन एस टू टू हो गया, ठीक है, प्लस टू हो गया बाय लॉ ऑफ इंडाइसेस। अब ये चीज़ को हम लोग डिवाइड करने का बच्चों, ठीक है। तो कैसा है बच्चों कि ये चीज़ डिवाइड करने के लिए ना, अब ये पॉइंट में तो लॉगरिथम यूज़ होता है, आपको पता है आ, किसी किसी के बोर्ड में हम लोग लॉग यूज़ करते हैं, लॉग से निकालते हैं इस चीज़ को, जो भी जैसा डिवाइड रहता है, बड़े नंबर्स होते हैं, पॉइंट में होते हैं, तो लॉग यूज़ करके हम लोग निकालते हैं। बट किसी किसी में हम लोग अप्रॉक्सीमेट, किसी किसी बोर्ड में शायद हम लोग अप्रॉक्सीमेट वैल्यू भी ले लेते हैं, बट किसी किसी बोर्ड में लॉग हम लोग लॉग यूज़ करके इसको हम लोग निकालते, डिवाइड करते हैं, ठीक है। तो लॉग की प्रॉपर्टी होती है कि लॉग ऑफ अगर ए बाय बी है तो वो हो जाता है log A minus log B हो जाता है, माइनस लॉग बी हो जाता है, ठीक है। तो लॉग ए इसको हम लोग ले लेंगे, लॉग बी इसको ले लेंगे, तो log A minus log B हो जाता है। फिर हम लोग एंटी लॉग भी लगाते हैं बाद में, ये जो भी आएगा ना ये मिलके माइनस करके लॉग ए की वैल्यू देखेंगे, लॉग मतलब इसकी वैल्यू देखेंगे, लॉग इसकी वैल्यू देखेंगे, जो भी आएगा उसका हम लोग एंटी लॉग लेंगे, तो उससे आपका डिवाइड करके ईजिली आ जाता है लॉगरिथम से।
हम लोग, ठीक है, इसको कैलकुलेट करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो लॉगरिथम आप लोग को सीख लेना पड़ेगा बच्चों, अगर ये इसको कैलकुलेट करना है ऐसे ऐसे नंबर्स को, ठीक है। अगर चाहिए तो मैं भी सिखा दूंगा, एक, एक एग्जांपल देके मैं आपको यहाँ पे सिखा दूंगा, ठीक है बच्चों। तो फिलहाल तो मैं ऐसे आपको बता देता हूँ, अगर इन दोनों को हम लोग डिवाइड करेंगे, चलिए लॉग मैं आपको सिखा दूंगा, ठीक है, इसके बाद मैं लॉगरिथम सिखा दूंगा। ये टॉपिक होने दो आपका, ठीक है, ये टॉपिक होने के बाद मैं आपको लॉग सिखा देता हूँ। तो अगर हम लोग इन दोनों को डिवाइड करते हैं बच्चों तो आपका क्या आएगा, तो बच्चों इन दोनों को हम लोग डिवाइड करने के बाद ये वैल्यू आता है, ठीक है। वो लॉगरिथम से अगर आप निकालोगे तो ईजिली निकल जाता है, ऐसे आप डिवाइड करोगे तो काफ़ी थोड़ा टाइम लग जाता है, पर ठीक है, मैं लॉग आपको मैं सिखा दूंगा, ठीक है। नहीं अगर अभी, अभी तुरंत आपको अगर जानना है तो आप, आ, यूट्यूब पे आप किसी का वीडियो देख सकते हो, लॉगरिथम आप सीख सकते हो, ठीक है। ज़्यादा इसमें कोई वो नहीं है, बहुत ईजी, ईजिली आप सीख जाओगे लॉगरिथम। अगर आपको अभी सीखना है तो आप किसी भी यूट्यूब पे आप टाइप कर लो logarithm, how to solve logarithm, so आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो ये आ गए into ten raise to nine. So ये चीज़ हो गया आपका रेडियन, सॉरी रेडियन नहीं है ना, डिस्टेंस है ना। सो ये डिस्टेंस आपका जो आपका कैप स्मॉल डी था, जो आपका स्मॉल डी था बच्चों वो मीटर में था, है ना, और हम लोगों ने कैलकुलेट करते वक्त भी इसको मीटर में ही लिया था, ठीक है। तो जो कैपिटल डी रहेगा वो भी आपका मीटर में ही रहेगा, ये याद रखना। अगर ये सेंटीमीटर में होता हम लोग यहाँ पे सेंटीमीटर में लेते तो यहाँ पे सेंटीमीटर आता, तो कैपिटल डी की वैल्यू ये मिल गई, ठीक है बच्चों। सो अब आगे देख, आगे करते। अब बच्चों नेक्स्ट वाला जो सम है आपका टू पॉइंट, एग्जाम्पल नंबर 2.4, तो उसमें आपका क्या दिया है कि अर्थ है ये और ये सन है। तो हम लोग उल-, अ, अर्थ से ले रहे थे ना डिस्टेंस, अभी कैसा ये हम लोग सन से डिस्टेंस ले रहे हैं। तो बोला है कि एंगुलर डायमीटर ऑफ सन, मतलब जो ये डायमीटर है उसका जो एंगल में जो बन रहा है एंगुलर, तो ये जो है आपका ये एंगुलर डायमीटर, ये तो है ना डायमीटर ही है ना, डायमीटर से आपका एंगल कनेक्टेड है, तो वो 1920 मिनट है, मतलब थीटा यहाँ पे कितना है 1920 मिनट, तो थीटा यहाँ पे दिया है। और बोला है कि इसका डिस्टेंस ये वाला, ये जो डिस्टेंस है कैपिटल डी, कैपिटल डी यहाँ पे दिया हुआ है बच्चों कितना 1.496 into ten raise to eleven metre दिया हुआ है। और बोला है कि find the diameter of the sun, मतलब ये आपको फाइंड करना है, ठीक है बच्चों। तो आप पहले सबसे पहले क्या करोगे, जो थीटा है वो मैंने आपको बताया था उसका यूनिट क्या होता है, रेडियन होता है, तो इसको आप रेडियन में कन्वर्ट करना, ठीक है बच्चों। तो आप रेडियन में कैसे कन्वर्ट कर सकते हो, रेडियन में आप वही से, सिमिलर जैसे, जैसे हम, अ, एक मिनट यहाँ पे बच्चों, ये जो थीटा है ना ये मिनट में नहीं, ये सेकंड में है, ठीक है। एक्चुअली टेस्ट टू में थोड़ा प्रिंटिंग मिस्टेक है, मैंने देखा वो आगे थोड़ा दिया हुआ है, ये जो पार्ट है ना ये आगे थोड़ा दिया हुआ है, तो 1920 वो सेकंड है।
तो थीटा आपको सेकंड में उसको रेडियन में कन्वर्ट करना है, ठीक है। तो इसके पहले हमने, इसके पहले वाले समय जो एग्जांपल नंबर 2.3 था उसमें हमने देखा था वन सेकंड कितना रेडियन होता है, तो सेम इसमें भी जो रेडियन रहेगा ना वन सेकंड उसमें मल्टीप्लाई कर दो तो ये रेडियन में आ जाएगा। जब थीटा आपका रेडियन में कन्वर्ट हो जाएगा और डी तो आपका मीटर में, तो अब सेम वो फॉर्मूला जो मैं, जो हम लोगों ने देखा था वो क्या होता है, theta is equals to arc length upon radius, यही होता है ना। तो इसको हम लोग कैलकुलेट क्या करना है इसमें, स्मॉल ये कैलकुलेट करना है स्मॉल डी, ठीक है। तो small D is equals to आप क्या ले सकते हो, थीटा इंटू डी। तो यहाँ पे थीटा रेडियन में कन्वर्ट करने के बाद वो वैल्यू आएगी वो डालना, इंटू डी तो यहाँ पे दिया हुआ है तो डी की वैल्यू डालना, दोनों को मल्टीप्लाई करने के बाद बच्चों डी की, डी का जो आंसर है वो मीटर में मिलेगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि कैपिटल डी आपका मीटर में है इसके लिए, ठीक है। सो अब आगे करते हैं बच्चों। बच्चों जो अगला टॉपिक है आपका estimation of very small distance, ठीक है। तो estimation of very small distance, ठीक है बच्चों। तो इसमें बेसिकली क्या है कि अब जैसे हम लोगों ने इसके पहले देखा था स्टार्टिंग में कि ten raise to minus five तक हम लोग स्क्रू गॉज या फिर अपना स्क्रू स्क्रू गॉज या स्पेरोमीटर से हम लोग मेजर कर सकते हैं, बट उससे भी छोटा अगर कोई कुछ मेजर करना हो डिस्टेंस, जैसे साइज ऑफ मॉलिक्यूल हो गया, ठीक है, साइज ऑफ एटम मॉलिक्यूल हो गए, तो इसको हम लोग कैसे मेजर करेंगे? तो हमने ये देखा कि ten raise to ten raise to minus eight से लेके ten raise to minus ten तक, ten raise to minus eight metre to ten raise to minus ten metre तक, इस साइज को हम लोग मेज़र कर सकते हैं। किससे बच्चों, किससे? By optical microscope, by optical microscope, ठीक है। तो अब ये ऑप्टिकल माइक्रोस्कोप आप अगर आपको नहीं पता है आप एक बार नेट पे सर्च मार लो या फिर एक्सपेरिमेंट करते हो। देखो हम लोग माइक्रोस्कोप में चीज़ें देखते हैं ना, लाइट का रिफ्लेक्शन आता है तो माइक्रोस्कोप में हम लोग देखते हैं, तो वो किस पे डिपेंड होता है? बेसिकली वो लाइट पे डिपेंड होता है, रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट पे डिपेंड होता है। तो उसमें क्या होता है कि लाइट जो है, लाइट हमें जो भी लाइट जो भी रिफ्लेक्ट करके दिख रहा है वही दिखेगा ना, वो मतलब मैक्सिमाइज करके दिखता है, ठीक है। तो अब क्या होता है यहाँ पे, यहाँ पे भी दिक्कत हो जाता है, ये इतना ही क्यों दिखता है, मतलब टेन टू माइनस टेन तक ही क्यों दिखता है? अगर उससे भी छोटा मैं जाऊँ ten to minus eleven minus twelve, तो फिर उसमें ऐसा ऑप्टिकल माइक्रोस्कोप में क्यों नहीं दिखता? क्यों? क्योंकि बच्चों यहाँ पे क्या होता है कि जो आपका लाइट है, ठीक है, जो लाइट है विजिबल, जो लाइट है विजिबल, मैं विजिबल की बात कर रहा हूँ, उसका रेंज होता है around four thousand angstrom to seven thousand angstrom, ठीक है, इतना होता है विजिबल रेंज जो हम लोग का होता है ना, देखने का जो रेंज होता है वो इतना होता है लाइट का, ठीक है। तो अब क्या होता है कि अगर मैं इतने रेंज में ही देख सकता हूँ, तो इससे अगर, अगर ज़्यादा कम रेंज रहा तो, इससे कम रेंज रहा तो फिर क्या होगा, तो फिर ऑप्टिकल माइक्रोस्कोप कोई काम का ही नहीं रहेगा, है ना, क्योंकि इतने रेंज का लाइट गिरेगा तभी तो मैं देख सकता हूँ उसको, ठीक है। तो अब क्या हुआ बच्चों, यहाँ पर अब जैसे आपका एमस्ट्रॉन्ग की मैंने बात किया, ठीक है, तो वन एमस्ट्रॉन्ग यहाँ पे जो होता है बच्चों ten S to minus ten metre तक होता है, है ना। तो वही है यहाँ पे माइनस टेन। तो हम लोग अगर इससे छोटा किस चीज़ देखना हो मुझे, उससे छोटा, तो वो कैसे मैं देख सकता हूँ? तो इसके लिए जो ऑप्टिकल माइक्रोस्कोप है वो साइज ऑफ मॉलिक्यूल्स वगैरह, साइज ऑफ एटम्स को नहीं बता सकता है ना बच्चों। तो इसके लिए हमारा नया चीज़ क्या आया, एक ऑप्टिकल माइक्रोस्कोप हमने एक इन्वेंट किया, इसका नाम है इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप, ठीक है बच्चों। अब इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप, अब क्या होता है बच्चों कि जो लाइट है वो एक वेव नेचर की तरह होता है, ठीक है, वेव की तरह होता है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव। तो ये भी याद रखना बच्चों, जो इलेक्ट्रॉन होता है ये भी वेव के नेचर की तरह होता है, वेव, ठीक है। ये आप पढ़ोगे, आप ट्वेल्थ, इसी ट्वेल्थ में पढ़ोगे या फिर इलेवेंथ में, इसी आगे पढ़ोगे, ठीक है, है ना, सॉरी ट्वेल्थ में पढ़ोगे, electron as a wave nature. तो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप इन्वेंट हुआ। अब इससे क्या होता है कि इसका जो रेंज होता है, इसका रेंज होता है अराउंड ज़ीरो पॉइंट सिक्स एमस्ट्रॉन्ग का होता है, उससे कम ही होता है, ठीक है, इससे कम होता है। तो इससे हम लोग क्या बता सकते हैं। अब बच्चों जो ये इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप है, ठीक है, इसका जो ये रेजोल्यूशन होता है ज़ीरो पॉइंट सिक्स एमस्ट्रॉन्ग, जैसे ये इसका वन एमस्ट्रॉन्ग इज इक्वल टू इतना होता है, वैसे इसका ज़ीरो पॉइंट सिक्स एमस्ट्रॉन्ग रेजोल्यूशन होता है। अब ये हमें क्या कर सकते हैं, ये हमें रिजॉल्व करके दे सकते हैं, मतलब हमें बता सकता है, दैट इज क्या बता सकता है, resolve size of atoms and molecules. तो हम लोग बेसिकली ये ऑप्टिकल माइक्रोस्कोप से जो टेन एस टू माइनस टेन के अंदर जो ऑब्जेक्ट है वो देख सकते हैं, लेकिन उससे भी छोटा जैसे साइज ऑफ एटम्स मॉलिक्यूल्स को हमने देख, देखना हो तो हम क्या यूज़ करेंगे, इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप, ठीक है बच्चों। तो ये बेसिक चीज़ें आपको जानना जरूरी है, estimation of very small distance कैसे करते हैं। अब आगे बढ़ते हैं बच्चों, अभी Range of Length की बात करते हैं। तो बच्चों Range of Length की अगर मैं बात करूँ तो मैं टेक्स्ट बुक में से आपको बता देता हूँ। तो बच्चों ये देखो, ये जो Range of Length है, ठीक है, ये दिख रहा है आपको ये Range of Length. तो इसमें कुछ बहुत जैसे देखो यहाँ पे वन फर्मी, वन फर्मी जो होता है आपका, वन फर्मी कितना होता है, ten S to minus fifteen metre होता है। तो ये चीज़ें आपको याद होनी चाहिए। जैसे मैंने अभी बताया वन स्ट्रॉन्ग, वन एम स्ट्रॉन्ग कितना होता है, angstrom ten S to minus ten metre होता है। One astronomical unit, astronomical unit basically क्या होता है, distance between, average distance between sun and earth. तो वन ए यू इसको हम लोग बोलते हैं, कितना मीटर होता है, इतना होता है, one point four nine six into ten S to minus eleven metre, ठीक है बच्चों। अब इसमें एक और आता है पार्सेक। अब बच्चों क्या होता है कि जो आपका इसमें पार्सेक अभी देखा, पार्सेक आपने देखा, वो एक एग्ज़ाम में आपका पूछा भी हुआ है कि मतलब जो एक एंट्रेंस एग्जाम में बी एच यू के शायद आई थिंक एंट्रेंस एग्जाम में पूछा हुआ है कि parsec is a unit of what, मतलब ऑप्शन दिए थे, वॉल्यूम हो गया, ठीक है, दूसरा हो गया लेंथ, ठीक है, तीसरा हो गया मास, चौथा हो गया लेंथ ये एक और दिया था, कुछ तो दिया था उसमें, डेंसिटी दिया था, ठीक है। तो parsec is a unit of what, तो अभी हम लोगों ने देखा पार्सेक, पार्सेक किस में आया यहाँ पे, मीटर, मतलब इतना मीटर होता है, मतलब किस, किसमें आया वो लेंथ में आया है ना बच्चों। तो पार्सेक इज यूनिट ऑफ लेंथ। तो ये ऐसे ऐसे छोटे छोटे चीज़ें भी पूछते हैं, ठीक है बच्चों। मतलब जैसे स्टेट लेवल के एंट्रेंस एग्जाम हो गए उसमें, उसमें पूछते हैं, ठीक है।